इस वीडियो में हम सीखेंगे मल्टीप्लिकेशन दो नंबर्स का जो कि कुछ स्पेशल कंडीशंस फॉलो करते हो। वो स्पेशल कंडीशंस क्या है? पहली कि उन नंबर्स के जो नंबर ऑफ डिजिट्स हैं वो दोनों में सेम होने चाहिए। दूसरा, जो यूनिट डिजिट वैल्यूज़ हैं उन दोनों का जो सम होगा वो टेन होना चाहिए। तीसरा, जो बाकी की डिजिट्स होंगी यूनिट डिजिट को छोड़ के बाकी की जो डिजिट्स होंगी उनकी जो नंबर्स होंगे वो एग्जैक्टली सेम होने चाहिए। कहने का क्या मतलब, एग्जाम्पल से आप समझिए। जैसे यहाँ पर दो डिजिट का नंबर है तो ये भी दो डिजिट का नंबर है, पहली कंडीशन सेटिस्फाई। दूसरा, यूनिट डिजिट को हम देखेंगे तो थ्री और सेवन ऐड करके हमें टेन देता है, तो दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई। तीसरा, जो यूनिट डिजिट को छोड़ के जो बाकी की डिजिट है, जैसे यहाँ पर टेंस का जो टेंस का जो प्लेस है वो दोनों सेम होने चाहिए, मतलब यहाँ पर भी टू है तो यहाँ पर भी टू है, तो तीनों कंडीशंस यहाँ पे सेटिस्फाई हो गई। इसी तरह से आप बाकी के नंबर्स में भी देखेंगे तो ये तीनों कंडीशंस वहाँ पर सेटिस्फाई होंगी। अब तरीका क्या है इन्हें मल्टीप्लाई करने का, तो ये बहुत फास्ट तरीका है। जो हमारी आगे की वैल्यूज रहेंगी, अगर दो डिजिट नंबर है तो टेंस प्लेस कंसिडर करेंगे, अगर तीन डिजिट का नंबर है तो हम टेंस और हंड्रेड प्लेस दोनों को एक साथ देखेंगे। ये जो नंबर्स हैं इनका अगला नंबर हमें देखना है। जैसे टू का नेक्स्ट नंबर क्या होता है, टू के बाद थ्री आता है, तो टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स हम लिख देंगे, प्लस उसके बाद क्या करेंगे, जो यूनिट प्लेस है इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो three into seven, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, तो सिक्स ट्वेंटी वन हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे यहाँ पर है सेवेंटी थ्री और सेवेंटी सेवन, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमने देखा आगे सेवन सेवन है तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स, फिर सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ये आंसर हो गया। तीसरा one one three into one one seven, अब यहाँ पे यूनिट प्लेस के अलावा बाकी के डिजिट्स हमें एक साथ देखनी पड़ती है, तो इलेवन है तो इलेवन के आगे क्या आता है ट्वेल्व, तो eleven into twelve one thirty two, फिर seven into three twenty one, तो one three two two one हमारा आंसर हो जाएगा। Next example fifty two into fifty eight, again tens place पर हमारा आ रहा है फाइव, तो five into next number six, five six ज़ा थर्टी, और eight into two, eight two ज़ा सिक्सटीन, ये आंसर हो गया। अब जैसे यहाँ पर है तो यहाँ पर ट्वेल्व है दोनों जगह, तो ट्वेल्व इंटू थर्टीन कितना होता है वन फिफ्टी सिक्स, और सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, ये आंसर हो गया है ना। तो आप देखेंगे काफ़ी फास्ट हम कैलकुलेशन कर पा रहे हैं। बस ये तीन कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए हमारे मल्टीप्लिकेशन में। जो नंबर्स हैं उनकी डिजिट सेम होनी चाहिए, जैसे यहाँ पे दो दो डिजिट है, यहाँ पे तीन तीन डिजिट है, यहाँ पर दो दो डिजिट है, यहाँ पर तीन तीन डिजिट है, चार चार डिजिट, पाँच पाँच डिजिट, ऐसा भी हम ले सकते हैं, कोई इसकी वो लिमिटेशन नहीं है। दूसरा, यूनिट डिजिट की जो वैल्यूज़ हैं दोनों नंबर्स में, उनको जोड़ने पर हमें दस मिलना चाहिए। तो आप देखेंगे पांचों नंबर में ऐसा ही हो रहा है। फिर जो बाकी के डिजिट्स हैं, यूनिट वैल्यू को यूनिट प्लेस को छोड़ के जो बाकी के डिजिट्स हैं वो एग्जैक्टली सेम वैल्यू की होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर टू टू है, यहाँ पर सेवन सेवन है, यहाँ पर इलेवन इलेवन है, यहाँ पर फाइव फाइव है, यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व है, है ना। तो ये सब सेम है। तो ये कंडीशन जब सेटिस्फाई होती है तो हम इस तरह से सॉल्व करते हैं। आगे वाली जो नंबर है यूनिट डिजिट को छोड़ के जो बाकी के नंबर हैं उसको लेते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं उसके जस्ट अगले नंबर से। जैसे यहाँ टू था तो हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया, यहाँ सेवन था तो हमने एट से मल्टीप्लाई किया, यहाँ इलेवन था तो हमने ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया, यहाँ फाइव था तो हमने सिक्स से मल्टीप्लाई किया, यहाँ ट्वेल्व था तो हमने थर्टीन से मल्टीप्लाई किया। उसके बाद जो यूनिट डिजिट है उनको आपस में मल्टीप्लाई करके एज इट इज़ लिख देते हैं। जैसे यहाँ पर सेवन थ्री का हमने ट्वेंटी वन लिखा है ना, यहाँ पे एट और टू का हमने सिक्सटीन लिखा, यहाँ सिक्स और फोर का हमने ट्वेंटी फोर लिखा। तो ये तरीका है इस तरह के मल्टीप्लिकेशंस को तेजी से करने का। अब इसी मेथड को यूज करके आप इन तीन क्वेश्चंस का आंसर निकालने की कोशिश कीजिए।